अक्षर अक्षर हमें सिखाते, शब्द शब्द का अर्थ बताते, कभी प्यार से, कभी डांट से जीवन जीना हमें सिखाते अज्ञान से ज्ञान की ओर ले जाने वाले गुरू को भगवान का दर्जा दिया जाता है हमारे जीवन में गुरू का बड़ा महत्व है भारत में हर साल 5 सतंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है यदेश के पहले उपराश्ट्रपती और पूर्व राश्ट्रपती विद्वान, दार्शनिक और भारत रत्न से सम्मानत डॉक्टर सर्वुपली रादाक्रश्नन के जनमदिन के उपलक्ष में मनाया जाता है साल 1962 की बात है जब डॉक्टर सर्वुपली रादाक्रश्नन ने भारत के दूसरे राश्ट्रपती के रूप में पदभार संभाला तो उनके कुछ पूर्व शात्र उनके पास पहुँच गए और 5 सितंबर को उनका जनमदिन मनाने की अनुमती मानी इसके बाद तकालन सरकार ने इस दिन को शिक्षक दिवस के रूप में घूशित कर दिया और तबी से हर साल 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाने लगा बता दे कि डॉक्टर रादाकृष्णन ने एक बार कहा था कि शिक्षकों को देश में सर्वशेष्ट दिमाग वाला होना चाहिए वही साल 1904 में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था डॉक्टर सर्वपली रादाकृष्णन ने अपने जीवन के 40 साल एक शिक्षक के रूप में देश को समर्पित किये उन्होंने हमेशा से ही शिक्षकों के सम्मान पर जोड दिया है उनका मानना था कि एक सच्चा शिक्षक समाच को सही दिशा देने में एहम भूमी का निभाता है एक सच्चा शिक्षक अपने अपने शिष्य को विपरीत परिस्तितियों का सामना करना सिखाते हैं और उनका जीवन सधारने में महत्वुकून योगदान देते हैं इसलिए शिक्षकों की अंधेकी ठीक नहीं है। यदिन शिक्षकों द्वारा दिये गए इन सभी योगदानों के प्रति आभार व्यक्त करने का एक बहतरीन मौका है। बच्चों का पहला गुरू उनके माबाग को माना गया है। इसके बाद जब बच्चा स्कूली शिक्षा के लिए विद्याले जाता है तो शिक्षक उसे सब्जिक्ट का ग्यान देने के साथ आगे बढ़ने के लिए मार्कदर्शित करते हैं। एक अच्छा शिक्षक एक मुम्बत्ती की तरह होता है। खुद प्रजवलित होकर दूसरों को रास्ता दिखाता है। शिक्षक के बि स्थानों में शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। छांत्र अपने प्रिये शिक्षकों के प्रती अपनी प्रशन सा व्यक्त करने के लिए प्रदर्शन, नरत्य और विस्त्रित शो जैसी विभिन गतिवीदिया आयुजित करते हैं। यहां तक कि उन लोगों के ल प्रूव और शिक्षक को फेस्बुक, वाट्सेप पर स्पैशल मैसेज भेज कर टीचर्स दे की शुपकामना दे सकते हैं। नमस्कार।